नमस्कार, स्वागत आप सभी का बाजार की हलचल के अंदर। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और बाजार की हलचल में चर्चा करेंगे यहां पर अलग-अलग कृषि फसलों की। सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम यहाँ पे खाद्य तेलों से। तो आपको बता दें कि विश्व के सबसे बड़े पाम oil उत्पादक देश इंडोनेशिया ने 28 अप्रैल से लागू किया पाम तेल पर निर्यात प्रतिबंध यदि मई के अंत तक नहीं हटाया तो भारत में खाद्य तेल की आपूर्ति की जो स्थिति है वो काफी बिगड़ सकती है। Solvent extractors association of India यानी कि सी सी की ओर से इस बारे में ऐसा अंदेशा जताया गया है। सी ने कहा है कि भारत की कोशिशों के बावजूद अन्य स्रोतों से खाद्य तेल की सप्लाई पर्याप्त नहीं हो पा रही है। बीते दिनों केंद्र और फिर बाद में प्रदेश सरकार द्वारा तेल विक्रेताओं को स्टॉक सीमा पर सख्ती का निर्देश देना भी खाद्य तेल आपूर्ति के आने वाले संकट को भांप कर सरकार का एहतियातन कदम माना जा रहा है। भारत की प्रति व्यक्ति मांग भारत प्रति मांग करीब 6.54 लाख टन पाम तेल आयात करता है। इसमें से 3 लाख टन इंडोनेशिया से ही आता है। भारत की ओर से इंडोनेशिया के कदम के खिलाफ डब्ल्यूटीओ में भी मुद्दा उठाया जा चुका है। वहीं दूसरी ओर अमेरिकी कृषि विभाग यानी कि यूएसडीए की तेल तिलहन की रिपोर्ट बुलिश आने की संभावना से भी इनकार नहीं किया जा सकता है। इसीलिए गुरुवार को केएलसी और प्रोजेक्शन माइनस आने का असर मार्केट पर नहीं देखा गया था। वहीं वैवाहिक मांग का दबाव बाजार में बराबर बना हुआ है, जबकि बाजारों में सप्लाई टाइट होने के कारण सोया तेल की कीमतों में सुधार जारी रहा। गुरुवार को सोया तेल इंदौर पांच रुपए बढ़कर 1575 से 1580, पाम तेल सोलह सौ पैंसठ रुपए प्रति 10 किलो पर पहुंच गए। विदेशी बाजारों से अच्छे संकेतों के चलते भी सोया तेल में बढ़त दर्ज की गई। दरअसल ग्लोबल सप्लाई संकट और नीचे में मांग निकलने से भी सोया तेल को सपोर्ट मिला है। वहीं चालू तेल वर्ष 2021-22 के अंत में 31 अक्टूबर 2022 तक देश में खाद्य तेलों का आयात घटकर एक सौ उनतीस लाख टन होने की संभावना जताई जा रही है, जबकि पिछले साल एक सौ इकतीस दशमलव तीन लाख टन का आयात हुआ था। वहीं कपासिया खली में बिकवाली का दबाव बढ़ने और लेवाल कम होने से भाव में गिरावट रही।
यानी कि जिस तरह से इंडोनेशिया ने पाम तेल का बैन लगाया है उसके export पर, उससे भारत में जो खाद्य तेलों की जो आपूर्ति है उसकी संकट देखने को मिल सकता है। और सिर्फ भारत ही नहीं, पूरा जो विश्व है वो इस समय खाद्य तेलों की ग्लोबल सप्लाई संकट से जूझ रहा है। और अगर ये जो निर्यात है वो चालू नहीं किया इंडोनेशिया ने तो फिर से जो मुसीबत है खाद्य तेलों की वो बढ़ सकती है और खाद्य तेलों के दाम फिर से ऊंचे देखने को मिल सकते हैं।